Hello my Orbis stars, welcome to Analysis Orbis. आज की क्लास में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं सेल थ्योरी के बारे में। और जैसा कि आपको याद होगा, हमने पिछले क्लास में सेल का इंट्रोडक्शन करा था, जिसमें हमने यह जाना कि सेल एक्चुअल में होते क्या है। सेल का कंप्लीट इंट्रोडक्शन जो है हमने पिछले वीडियो में जाना था। अगर आपने अभी तक हमारी वो क्लास नहीं अटेंड करी है तो आप प्लीज़ आप देखिए वो वीडियो को, और तभी आप जो है आगे की कॉन्सेप्ट्स को अच्छे से समझ पाएंगे। जैसा कि मैं आपको हर बार बोलती हूँ कि कभी भी कॉन्सेप्ट्स जो है वो अपने मत छोड़िए, बैकलॉग क्रिएट मत होने दीजिए, क्योंकि जैसे जैसे बैकलॉग क्रिएट होंगे, जैसे जैसे अगर आप लेक्चर अगर मिस करोगे तो आगे की कॉन्सेप्ट समझ पाना आपके लिए मुश्किल होगा। तो चलिए आज की क्लास में हम लोग बेटा सबसे पहले सेल थ्योरी को जानेंगे कि सेल थ्योरी होती क्या है। ओके, then after हमने इसके बारे में एक इंट्रो हमने ले लिया था पिछले क्लास में कि स्लेडन और स्वान ने जो है इसे प्रपोज करा था। आज हम ओवरऑल जानेंगे सेल थ्योरी के बारे में कि ये क्या होती है, क्या कहती है, एक्सेप्शन क्या है इसके, और साथ में मॉडर्न सेल थ्योरी क्या है और इसको किसने प्रपोज करा था, क्या कुछ कहा गया है इसके बारे में। ठीक है, तो आज की क्लास हमारी इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो ध्यान से इस क्लास को देखेंगे, कंप्लीट वीडियो देखिए ताकि कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से समझ में आए। और अगर आप अभी चैनल पे नए हैं तो मैं कहूँगी बेटा फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको आने वाले समय में जो है इम्पॉर्टेंट लेक्चर्स वगैरह जो है वो अवेलेबल होते रहेंगे। जैसा कि आपको पता है कि 31 पे तक ही हम लोग जो है यूट्यूब पे आपको neet 2025 की क्लास के लिए जो फ्री क्लासेस आपको यहाँ पे अवेलेबल है। Then after हम लोग बेटा हमारे लर्निंग प्लेटफॉर्म पे स्विच कर जाएंगे। तो उम्मीद यही रहेगी कि आप लोग जो है 31 तक जो है उसके पहले पहले तक आप लोग जो है अंजनई बैच में इनरोलमेंट ले लेंगे और अपनी neet 2025 की प्रिपरेशन अच्छे से और बेटर तरीके से जो है वो शुरू कर लेंगे। ओके, चलिए बिना किसी देरी के हम लोग क्लास को पहले स्टार्ट करते हैं, then after बाद में बाकी की बातें होंगी। ठीक है, चलिए देखिए सेल थियरी क्या होती है पहले इसको समझेंगे। तो ऐसे समझिए कि सेल थियरी जो है जिसे कि स्लेडन और स्वान ने प्रपोज करा था, ठीक है, स्लेडन और स्वान दोनों ही जो है अलग अलग जगह पे स्टडी कर रहे थे, आपको याद होगा हमने पिछले क्लास में बात करी थी। और फिर आपस में उन्होंने जब अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह शेयर किए, जो डेटाज वगैरह जो शेयर किए, तो बहुत सारे सिमिलैरिटीज़ उन्होंने देखे कि किस तरीके से प्लांट और एनिमल सेल्स जो है बहुत ही उनमें ज़्यादा सिमिलैरिटीज़ उनको देखने को मिली, जिस वजह से उन दोनों के ही इंफॉर्मेशंस को, डेटाज को मिला करके एक थ्योरीज बनाई गई जिसे नाम दिया गया सेल थ्योरी। ओके, यह सेल थ्योरी क्या कहती है कि जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है सब के सब बने हुए हैं सेल्स और उसके प्रोडक्ट के। किसके प्रोडक्ट के?
सेल्स के प्रोडक्ट के। यहाँ there word किसके लिए यूज़ किया गया है बेटा? सेल्स के लिए। यानी चाहे सेल्स की बात कर सकते हो या सेल्स में पाए जाने वाले जो प्रोडक्ट है उनसे मिलके सारे ऑर्गेनिजम्स जो है वो बने हुए हैं। ये कहता है आपका फर्स्ट स्टेटमेंट। Then कहा गया living cells being may unicellular, colonial और multicellular on the basis of number of cells. ध्यान दीजिएगा कि नंबर ऑफ सेल्स के बेसिस पे आप लिविंग ऑर्गेनिज्म को क्लासीफाई कर सकते हो एज अ यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिजम्स के रूप में और मल्टी सेल्यूलर ऑर्गेनिजम्स के रूप में। ध्यान दीजिएगा, अगर इकलौता सेल है उसे आप यूनिसेल्यूलर बोल रहे हो, एक से ज़्यादा कई सारे सेल है तो वो इकट्ठे होंगे बेटा, गुच्छे में होंगे, तो उसको आप कॉलोनियल या फिर मल्टी सेल्यूलर सेल्स भी कह रहे हो या फिर ऑर्गेनिजम्स भी कह रहे हो। ओके, चलिए आगे बात करते हैं। एक सेल जो होगी, ठीक है, सेल is a, cell है क्या एक्चुअल में, इसकी डेफिनेशन दी गई कि सेल जो होते हैं वो मास ऑफ प्रोटोप्लाज्म होते हैं, मतलब प्रोटोप्लाज्म का एक मास होता है जिनमें न्यूक्लियस मौजूद होता है, ठीक है। प्रोटोप्लाज्म जो है आगे चल के हम पढ़ेंगे कि किस तरीके से प्रोटोप्लाज्म को बेटा डिवाइड किया गया न्यूक्लियोप्लाज्म और साइटोप्लाज्म में। किस में किया गया? साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियोप्लाज्म में। ध्यान दीजिएगा ये किसका क्लासिफिकेशन है, तो ये है आपके प्रोटोप्लाज्म का, प्रोटोप्लाज्म। ओके, प्रोटोप्लाज्म को दो पार्ट में डिवाइड किया गया। अब जो है ध्यान से सुनिएगा कि जो साइटोप्लाज्म होते हैं इसे आप एक्स्ट्रा न्यूक्लियर मटेरियल बोल सकते हो। इसको क्या बोल सकते हो? एक्स्ट्रा न्यूक्लियर फ्लूइड या मटेरियल आप बोल सकते हो, ठीक है। और ये जो हो गए वो इंट्रा न्यूक्लियर मटेरियल हो जाते हैं जो न्यूक्लियस के अंदर पाए जाते हैं, इंट्रा न्यूक्लियर फ्लूइड्स, ठीक है, या सबस्टेंस आप बोल सकते हो। ओके, यानी साइटोप्लाज्म वह जो आपके न्यूक्लियस के बाहर पाए जाते हैं और न्यूक्लियोप्लाज्म वह फ्लूइड लाइक स्ट्रक्चर जो न्यूक्लियस के अंदर पाया जा रहा है, ठीक है। तो कहा गया कि एक सेल जो है वो ओवरऑल प्रोटोप्लाज्म का मास है, ठीक है, और इन्हीं में न्यूक्लियस पाया जाता है, जिनमें क्या होता है, न्यूक्लियस पाया जाता है। ये न्यूक्लियस क्या होता है, तो ये न्यूक्लियस जो है वो एक स्ट्रक्चर होता है जो कि सेल के अंदर पाया जाता है, ठीक है। और ये जो है आपके न्यूक्लियस जो है वो कंटेन करते हैं जेनेटिक मटेरियल को। किसे ये अपने अंदर समेटे हुए हैं? जेनेटिक मटेरियल को। कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे होते हैं जो कि इनमें एक न्यूक्लियस पाया जाता है, या फिर कई ऐसे भी ऑर्गेनिज्म हैं जिनमें कि एक से ज़्यादा न्यूक्लियस पाया जाता है। अगर ऑर्गेनिज्म में एक न्यूक्लियस है बेटा तो उसको यूनी न्यूक्लिएटेड ऑर्गेनिज्म बोलेंगे। क्या बोलेंगे? यूनी। ध्यान दीजिएगा कि अगर कहा गया ये यूनी न्यूक्लिएटेड ऑर्गेनिज्म, ठीक है। तो याद रखेंगे कि यूनिन्यूक्लिएटेड ऑर्गेनिज्म के पास वन न्यूक्लियस होगा, वहीं मल्टी न्यूक्लिएटेड ऑर्गेनिज्म की बात करें तो उनके पास एक से ज़्यादा न्यूक्लियस होगा, ठीक है। मल्टी न्यूक्लिएटेड की कंडीशन होती है बेटा प्लांट में, अगर मान लीजिए कोई भी आपको ऐसा प्लांट दिखता है, फॉर एग्जांपल वॉलवॉक्स, जिसमें कि एक से ज़्यादा आपको न्यूक्लियस दिखाई देते हैं, तो आप बोलोगे क्या कि वॉलवॉक्स जो है वो मल्टी न्यूक्लिएटेड क्या है, आप बोल सकते हो मल्टी न्यूक्लिएटेड सेल है, आप ऐसा बोल सकते हो। तो ऐसे में हम इनको बोलते हैं कोइनोसाइट्स। क्या बोलते हैं बेटा? कोइनोसाइट्स। वहीं अगर एनिमल्स में अगर कोई ऑर्गेनिज्म पाया गया, जैसे कि आपके स्केरिस के जो एपिडर्मिस होते हैं, ठीक है, उसमें बेटा एक से ज़्यादा न्यूक्लियस पाया जाता है, तो उसको हम क्या देंगे नाम? सिंक्टियम। क्या नाम देंगे? सिंक्टियम। ध्यान देंगे, इम्पॉर्टेंट है कि प्लांट में मल्टी न्यूक्लिएशन का अगर मल्टी न्यूक्लियाई का कंडीशन अगर आता है तो आप नाम दोगे कोइनोसाइट। और अगर एनिमल में अगर देता है या फिर एनिमल में अगर मल्टी न्यूक्लिएटेड कंडीशन अगर दिख रही है तो आप नाम दोगे सिंक्टियम। ओके, सिंक्टियम। ओके, चलिए आगे बात करते हैं कि सेल जो होते हैं have a similar structure and metabolism. Almost जो सेल होते हैं उनकी बनावट, उनके स्ट्रक्चर जो होते हैं बेटा एक जैसे होते हैं। इवन दो उनके काम करने का जो तरीका, जो मेटाबॉलिज्म, यानी कि मेटाबॉलिज्म क्या होती है ये समझ लीजिए। अगर आपने हमारे जो है अभी के पहले के क्लास अगर देखे होंगे तो आपको पता होगा कि मेटाबॉलिज्म के बारे में हमने डिस्कशन करा था कि मेटाबॉलिज्म जो है वो एक एसेंशियल प्रॉपर्टी होती है किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म की। और इसी दिन के लिए बेटा ये सारे टर्म्स को मैंने जो है डिफाइन करके आपको बता दिए। ध्यान से सुनिएगा, मेटाबॉलिज्म जिसमें कि कोई चीज़ क्या हो रही होती है, या तो ब्रेक हो रही होती है या तो ये फॉर्म हो रही होती है, यानी या तो ब्रेकिंग हो रहा होता है या फॉर्मेशन हो रहा होता है, मीन या तो कैटाबॉलिज्म या एनाबॉलिज्म, ठीक है। और हमने ये भी देखा था कि कैटाबॉलिज्म और एनाबॉलिज्म की जो प्रोसेस है वो साइमल्टेनियसली होती रहती है, ठीक है। तो यहाँ पे कहा गया कि सेल में जितने भी आपके केमिकल रिएक्शंस हो रहे हैं, कोई चीज़ टूट रही है, बन रही है, तो हर एक सेल में वो मेटाबॉलिज्म की जो फंक्शंस है वो क्या होगी बेटा, सिमिलर होगी। और एक चीज़ और ध्यान रखेंगे कि कोई भी ऑर्गेनिज्म, मान लीजिए कि ये कोई ऑर्गेनिज्म है, ये ऑर्गेनिज्म्स की बॉडी, ठीक है, बॉडी अगर रिस्पॉन्स कर रही है, ये बहुत सारी एक्टिविटी कर रहा है, मतलब खा रहा है, कूद रहा है, नाच रहा है, गा रहा है, सो रहा है, मतलब जो भी एक्टिविटी कर रहा है, यह किस वजह से कर रहा है, क्योंकि इस बंदे के बॉडी में जो पाए जाने वाले जो सेल है ना, वह क्या कर रहे हैं, वह जितनी पॉसिबल एक्टिविटीज़ हो सकती है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, जितनी एक्टिविटी सेल को करनी चाहिए, जो इंटरेक्शंस होना चाहिए फॉर the metabolisms, वो सभी मेटाबॉलिक रिएक्शंस को कौन परफॉर्म कर रहा है, इस ऑर्गेनिजम्स के बॉडी में पाए जाने वाले सेल। इस वजह से ही ये ऑर्गेनिज्म जो है वो एक लिविंग ऑर्गेनिजम्स कंसीडर किया जा रहा है। I hope कि ये चीज़ आपको क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं एक्सेप्शंस टू सेल थियरी। क्या है एक्सेप्शंस टू सेल थियरी? तो ध्यान दीजिएगा कि सेल थियरी में जो बातें कही गई उनमें कुछ बातें ऐसी थी जो कि आप बोल सकते हो कि वो हर जगह फिट नहीं बैठती थी। जैसे कि कहा गया all organisms are made up of cell, तो ध्यान दीजिए कि वायरसेस, कुछ वायरसेस जो कि आप बोल सकते हो कि ये क्या है, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स काइंड ऑफ है, बट ये जो है ये सेल्यूलर स्ट्रक्चर कंसिस्ट नहीं करते। मतलब ये जो है जैसे आप बोलते हो ना कि सिंगल सेल, आपने पढ़ा था सिंगल सेल को आप लाइफ कंसिडर करते हो, बट वायरस जो होते हैं बेटा ये क्या होते हैं, इनमें तो सेलुलर स्ट्रक्चर होता ही नहीं है, ये तो डेड होते हैं। जब ये कभी होस्ट बॉडी के कांटेक्ट में आते हैं तब जाके ये लाइव होते हैं। इसकी प्रोसेस हम लोग आगे जानेंगे, बट ये चीज़ जो है ध्यान से समझिए कि वायरसेस जो है उनमें सेलुलर स्ट्रक्चर तो होता नहीं है। ठीक उसी तरीके से कुछ मोनेरान्स और प्रोटिस्टेंट्स होते हैं वो एसेल्यूलर होते हैं, मीन्स कि वो जो है आपके separately individual unit of cells से नहीं बने होते और ना ही वह टूट करके, जैसे देखो कोई एक सेल है तो जाहिर सी बात है अगर ये सेल डिवाइड होगा तो दो सेल में डिवाइड होगा, लेकिन कुछ मोनेरान्स प्रोटिस्टेंट्स ऐसे होते हैं जिनकी अगर बात की जाए तो वो ना तो सेल के बने होते हैं और ना ही वो सेल के रूप में या स्मॉलर पार्ट्स ऑफ सेल्स में डिवाइड होते हैं। तो एक्सेप्शन हुआ ना। आगे बात करते हैं सर्टेन ऑर्गेनिजम्स, कुछ ऑर्गेनिजम्स ऐसे होते हैं जो कि मल्टी न्यूक्लिएटेड होते हैं, ठीक है। वहीं कहा गया कि जो टिपिकल न्यूक्लियस की हम बात करते हैं वह तो प्रोकैरियोटिक सेल में पाया ही नहीं जाता है। अब ये टिपिकल न्यूक्लियस सेल क्या होता है, तो ध्यान से समझेंगे कि सेल के अंदर पाया जाने वाला एक स्मॉल स्ट्रक्चर या यूं कहो एक स्ट्रक्चर होता है, एक ऑर्गेनली होता है। ये क्या होता है, जो न्यूक्लियस जो है वो क्या है बेटा, ऑर्गेनली, ठीक है, जो कि पाया कहाँ जा रहा है, सेल के अंदर। और ये जो न्यूक्लियस है इसी के अंदर किसी भी ऑर्गेनिजम्स का जेनेटिक मटेरियल होता है। बट बट देखा जाए कि प्रोकैरियोटिक सेल्स जो लोअर सेल हैं उनमें बेटा ये न्यूक्लियस जो है वो तो पाया ही नहीं जाता। आगे बात करते हैं कि कनेक्टिव टिश्यू जो होते हैं, जैसे आप बोल सकते हो बोन या फिर ब्लड हो गए, ये सब जो कनेक्टिव टिश्यू हैं इनमें lot of non living material होते हैं in comparison to living matter. अब यहाँ पे ये क्या है इसको समझिए, ध्यान दीजिएगा, ऐसे समझिए बेटा कि अगर मैं बात करूं बोन की, ठीक है, तो बोन में बेटा ज़्यादातर क्या डिपोजिशन है वहाँ पे, इनऑर्गेनिक सब्सटेंस का डिपोजिशन वहाँ पे है, जिसके वजह से आपकी हड्डियाँ जो होती हैं वो मजबूत होती हैं, ठीक है। ऑर्गेनिक मैटर से ज़्यादा वहाँ पे क्या मौजूद है, इनऑर्गेनिक मैटर, या और इनऑर्गेनिक मैटर को ही आप क्या कहते हो बेटा, नॉन लिविंग मैटर कहते हो। ध्यान दीजिएगा, नॉन लिविंग मैटर का मतलब है इनऑर्गेनिक, ओके, और लिविंग मैटर का मतलब होता है बेटा ऑर्गेनिक, ओके। चलिए आगे बढ़ते हैं, ध्यान से सुनिएगा कि वहीं अगर ब्लड की बात की जाए, ठीक है, ब्लड में अगर देखा जाए तो वहाँ पे कई सारे प्रोटीन्स जो है वो आपके ब्लड में अवेलेबल होते हैं, बट उसके अलावा अगर बात की जाए तो large amount of water and minerals जो है वो वहाँ पे मौजूद होता है। तो आप कह सकते हो कि कनेक्टिव टिश्यूज जो होती है बेटा उनमें आपके लिविंग मैटर के कंपैरिजन में जो नॉन लिविंग मैटर होता है वो ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है, ओके। चलिए आगे बात करते हैं कि कुछ सेल्स ऐसे भी होते हैं जो क्या करते हैं, अपने न्यूक्लियाई को लॉस्ट कर देते हैं, अपने न्यूक्लियस को ही खो देते हैं। और कब, जब वो मैच्योर स्टेट में पहुंच जाते हैं तब। जैसे कि आपको पता होगा RBC, red blood corpuscles या रेड ब्लड सेल जिसे आप बोलते हो, इसकी बात करें, इसकी लाइफ स्पैन बेटा 120 डेज ही होती है, क्योंकि जैसे ये मैच्योर हो जाता है इसका न्यूक्लियस ख़त्म और ये पूरी तरीके से एक तरह से मान लो कि ये मर जाता है। तो ऐसे ही बेटा जी क्या होते हैं कि सर्टेन सेल्स जो होते हैं वो अपने कुछ ऐसे सेल्स जो होते हैं वो अपने न्यूक्लियस को खुद ही क्या कर देते हैं, लूज़ कर देते हैं। तो इस तरीके से बेटा ये कुछ एक्सेप्शन थे किसके, सेल थ्योरी के, जो कि बताते ये है कि सेल थ्योरी में कही गई सारी बातें जो है वह करेक्ट नहीं है। एंड I hope कि आपको जो है मैंने अभी तक जितने भी अभी बातें आपको बताई, जितने भी कॉन्सेप्ट अभी समझाए, I hope कि आपको समझ में आ रहे हैं। अगर वीडियो अच्छी लग रही है बेटा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर आप अभी चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। एंड if you want कि आप neet2025 की बेटर प्रिपरेशन करें तो उसके लिए आप एनालिसिस ऑर्बिस को एज अ एक बेटर ऑप्शन आप चूज़ कर सकते हो। देखो बेटा, हमारे जो है हमारे कोर्स में इनरोलमेंट लेने की प्रोसेस बहुत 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 सिंपल है। मैं अगर बता दूं तो एकदम मिनटों का खेल है भाई साहब, बोलते हैं ना एकदम विद इन मिनट। क्या करने हैं, सिंपल सा आपको हमारी ऐप को जो है प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है और वहाँ पे कोर्स वाले सेक्शन में जाके वहाँ से कोर्स में इनरोलमेंट ले लेनी है। और उसके अलावा आपके पास एक और ऑप्शन है और वो ऑप्शन ये है कि आपको आ जाना है हमारी वेबसाइट पे। अगर आप पीसी लैपटॉप यूज़ कर रहे हो तो जैसे ही आप हमारी वेबसाइट पे आओगे आपको यहाँ पे एक्सप्लोर कोर्स का ऑप्शन दिखेगा, आपको उस पर क्लिक करना है। Then after आपको Anjaney batch for droppers NEET 2025 पे क्लिक करना है। देखो बेटा ध्यान से, यहाँ पे 4999 इतने अफोर्डेबल प्राइस है बेटा। neet2025 के प्रिपरेशन के लिए जितनी भी इसेंशियल्स आपको चाहिए वो सारे के सारे एक प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल है। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो की कॉम्प्रहेंसिव क्लास, एकदम डिटेल आपकी lecture, then after weekly test, mentorship, हर एक तरह की जो आप बोल सकते हो DPPs, हर एक चीज़ इन्वॉल्व होती है बेटा। तो मैं आपको बता दूं कि YouTube पे ये क्लास आपको जो फ्री में मिल रही है बेटा 31 मई तक ही मिल पाएगी। उसके बाद जो है बीच बीच में आपको रिविज़न लेक्चर्स मिलेंगे, then हम लोग जो है हमारे लर्निंग प्लेटफॉर्म पे स्विच कर जाएंगे। तो आप अगर आपने ठान लिया है कि neet2025 में आपको बेटर स्कोर करना है, आपको एक मेडिकल कॉलेज में एडमिशन लेनी है, अपने डॉक्टर बनने का जो सपना है उसको और करीब जाना है उसके, तो आपके लिए ये एनालिसिस ऑर्बिस भी एक बेटर ऑप्शंस हो सकती है। तो प्लीज़ कहूँगी कि आइए और हमारे साथ जुड़ जाइए, क्योंकि आपको पढ़ा के आपके साथ अपने ये जर्नी को शुरू करके हमें बहुत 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 खुशी होगी। प्रोसेस बहुत सिंपल है बेटा, यहाँ से आप जो है एनरोलमेंट ले सकते हैं। किसी भी तरह की डाउट होगी कॉन्टैक्ट अस के ऑप्शंस पे आप क्या करेंगे, क्लिक कर लेंगे और यहाँ से आप रीडायरेक्ट हो जाओगे हमारे व्हाट्सएप पे, और वहाँ से आपकी जो भी प्रॉब्लम होगी वहाँ से आप क्या करोगे, हमसे शेयर कर सकते हो। हमारी team as soon as possible response करेगी। अगर आप वही ऐप में हो, वहाँ पर अगर कोई डाउट हो रही तो वहाँ चैट विद अस का ऑप्शन होगा, वहाँ से आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। साथ में ध्यान देना, यहाँ पे आपको मिलता है बेटा बैच ट्रैकिंग लिंक, जिससे कि, और ध्यान दीजिएगा ये जो है हमारे जो पेड लर्नर हैं उनको मिलेगा कि जैसे ही वो इस लिंक पे क्लिक करेंगे उनके सामने एक एक्सेल शीट खुल जाएगी, जिसमें हर एक दिन, जिस दिन भी पर्टिकुलर डेट को कौन से टॉपिक की पढ़ाई हुई, चाहे वह फिज़िक्स की, केमिस्ट्री की, बायो की, किसी की भी बात कर लें, कौन से सब्जेक्ट में कौन से टॉपिक की कब पढ़ाई हुई, वो उसका आराम से लेक्चर को ट्रेस करके रिविज़न कर सकते हैं। जिससे कि मैंने आपको हमेशा से बोला है कि कभी भी बच्चे को पूरे होल सब्जेक्ट, होल चैप्टर में डाउट नहीं होती, सर्टेन टॉपिक में डाउट होती है। तो आपको इस तरीके से लेक्चर्स जो है वो मिल जाएंगे, जिससे कि आपका जो समय है ना बेटा, बेहतर समय जो है वो आपका बच जाएगा और दूसरे यूँ कहो कि क्वेश्चन प्रैक्टिस में आप उसको यूज़ कर सकते हो।
तो हर तरह की गाइडिंग, मेंटरिंग और आपको जिस दिन से आप इनरोलमेंट लेते हो हमारे कोर्स में उस दिन से लेकर के आपके एग्ज़ाम के डेट तक आपको जो है गाइड किया जाता है, मेंटोर किया जाता है। आपकी हर एक छोटी से छोटी गलती जो कि आपको ड्रॉप लगवा देती है वो सारी गलतियों को सुधरवाया जाता है बेटा, ठीक है। तो मुझे बहुत खुशी होगी ये आप लोगों को अपने साथ पा करके। तो फटाफट से इनरोलमेंट ले लीजिए और जुड़ जाइए हमारे साथ अपनी neet2025 की जर्नी में। तो चलिए आगे की बात करते हैं, मॉडर्न सेल थ्योरी क्या कहती है। तो ध्यान दीजिएगा, यूँ तो आप जानते हो कि स्लेडन और स्वान ने फर्स्टली सेल थ्योरी को प्रपोज करा था, लेकिन कुछ एक्सेप्शन होने के वजह से आगे बात की जाए तो वर्को जो थे उन्होंने कंट्रीब्यूट किया, मतलब उन्होंने अपने से एक और स्टेटमेंट इसमें जोड़ा। वो स्टेटमेंट क्या था? All cell arises from pre existing cell, मतलब कि जितने भी सेल हैं, जितने भी सेल्स हैं वो कहाँ से आते हैं, तो अपने पहले के आए हुए सेल से। नहीं समझ में आया? ध्यान से समझिएगा, बिल्कुल समझ में आ जाएगा। देखिए जैसे हमने कहा कि अभी ना मैं ना कह रही हूँ, ऐसे समझो कि ये देखो ये हमारा दोस्त कलुआ है, ठीक है, जो कि हमारा पर्सनल, मतलब हम लोग एग्जाम्पल लेते हैं इसका, ठीक है। ये हमारा कलुआ है। अगर कोई पूछे कि ये कलुआ आया कहाँ से है, तो आप बोलोगे कि ऑब्वियसली इसके एक मम्मा होंगी, एक पप्पा होंगे। अच्छा, अब हमने कहा कि एक बात बताओ, ये इसके मम्मा कहाँ से आई होंगी, तो बोलो ऑब्वियसली इनके भी मम्मा और इनके भी पप्पा होंगे और इनके पप्पा के भी पप्पा होंगे और मम्मा होंगी, ठीक है। अब मैं बोलूँगी ये कहाँ से आ गए, तो आप बोलोगे अरे ये तो ऐसी है। तो बिल्कुल उसी तरीके से बेटा कि हर एक सेल जो है वो अपने प्री एग्जिस्टिंग सेल से आया हुआ है, यही कहता है मॉडर्न सेल थ्योरी। आगे बात करते हैं, मॉडर्न सेल थ्योरी जो है वो फंडामेंटल कॉन्सेप्ट है बायोलॉजी में, जो यह बताता है कि आपके सेल्स जो है किस तरह की प्रॉपर्टीज़ कंसिस्ट करते हैं, उनका बिहेवियर कैसा होता है। और इसी मॉडर्न सेल थ्योरी को आप सेल प्रिंसिपल या सेल डॉक्टराइन के नाम से भी जानते हो, याद रखना इसे बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब ये कहते हैं कि मॉडर्न सेल ऑफ थ्योरी जो है वो क्या कहती है, तो ये कहती है कि जितने भी ऑर्गेनिज्म हैं सब के सब एक या उससे ज़्यादा सेल्स के बने हुए हैं। दूसरी बात, सेल ही जो है वह बेसिक यूनिट ऑफ स्ट्रक्चर और ऑर्गेनाइजेशन है, किसमें, ऑर्गेनिज्म में। मतलब कि कोई कितना भी बड़ा ऑर्गेनिज्म हो उसकी अगर बेसिक यूनिट अगर बात की जाए वह कौन है, सेल है। और जितने भी सेल्स हैं वो सब कहाँ से आए हैं, तो प्री एग्जिस्टिंग सेल से आए हैं। सेल्स जो है वो कंटेन करती है हेरिडिटरी इंफॉर्मेशन, जिसे कि आप डीएनए बोलते हो, जो कि सेल डिवीज़न के दौरान एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में क्या होती है, ट्रांसफ़र होती है, ठीक है। अब आगे बात करते हैं कि जितने भी सेल्स होते हैं वो सिमिलर होते हैं, अपने केमिकल कॉम्पोजिशंस के हिसाब से, मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ के हिसाब से। बात समझ में आ रही है। उसके बाद बात करते हैं कि एनर्जी की जो फ्लो होती है, मींस मेटाबॉलिज्म्स और बायोकेमिस्ट्री जो होगी वो आपके विद इन the cell होगी। एनर्जी का फ्लो हो, चाहे ब्रेकिंग और मेकिंग के जो भी रिएक्शंस हैं वो सब कहाँ होंगे बेटा, वो सब सेल के अंदर होते हैं। तो यही आपका कहता है मॉडर्न सेल थ्योरी, जिसे आप सेल डॉक्ट्राइन के नाम से भी जानते हो। तो इस तरीके से हमने आज सेल थ्योरी पढ़ा, मॉडर्न सेल थ्योरी पढ़ा और इसको हमने पढ़ के समझ के हमने ख़त्म किया। तो नेक्स्ट क्लास में बेटा हम लोग जो है अब धीरे धीरे हमारे सेल के ऑर्गेनलीज वगैरह उसको जानेंगे, उसको समझेंगे और then after इस तरीके से हम लोग कंटिन्यू करेंगे। वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और फटाफट से हमारे अंजनेय बैच में इनरोलमेंट ले लीजिए ताकि आप अपने neet2025 की बेटर प्रिपरेशन कर सकें। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।